हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study 1.2 में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि rassi ka dam kaise nikalte hai। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, आपको सारा चीज़ अच्छे से समझ आ जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पहला सवाल है, एक मीटर रस्सी का मूल्य चालीस रुपया है तो साठ सेंटीमीटर रस्सी का मूल्य कितना होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है। इसमें पूछा है एक मीटर रस्सी का मूल्य चालीस रुपया है तो साठ सेंटीमीटर का मूल्य कितना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दस सेंटीमीटर का मूल्य निकालेंगे। कैसे निकालते हैं, जो दाम एक मीटर का दे रखा होगा उसको दस से भाग कर देंगे। चालीस को दस से भाग करेंगे, इसको भाग करेंगे तो ये आ जाएगा चार। तो दस सेंटीमीटर रस्सी का मूल्य हो गया चार रुपया। इसमें पूछा है साठ सेंटीमीटर रस्सी का मूल्य कितना होगा। तो आपको क्या करना है, चार को छः से गुना कर देना है, क्योंकि यहाँ साठ सेंटीमीटर है तो छः से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा चार छक्के चौबीस रुपया। तो साठ सेंटीमीटर रस्सी का मूल्य हो गया चौबीस रुपया। दोस्तों दूसरा सवाल है, पाँच मीटर रस्सी का दाम तीन सौ रुपया है तो बारह मीटर रस्सी का दाम कितना होगा। दोस्तों पहले से थोड़ा अलग है ये, इसमें पूछा है पाँच मीटर का दाम तीन सौ रुपया है तो बारह मीटर का कितना होगा। तो सबसे पहले हम एक मीटर का दाम निकालेंगे। तो क्या करेंगे, तीन सौ को पाँच से भाग कर देंगे तो ये आ जाएगा पाँच छक्के तीस और जीरो, तो साठ रुपया आ गया। एक मीटर रस्सी का दाम आ गया साठ रुपया। पूछा है बारह मीटर रस्सी का दाम कितना होगा, तो क्या करेंगे, साठ को बारह से गुना कर देंगे। इसको गुना करने के बाद ये आ जाएगा सात सौ बीस रुपया। तो बारह मीटर रस्सी का दाम हो जाएगा सात सौ बीस रुपया। I hope मेरे द्वारा बताया गया आपको रस्सी का दाम निकालना समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस कर देना। धन्यवाद।